हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज का जो टॉपिक जो है हमारे डिस्कशन के वो है स्कीम्स एंड Yojanas. तो पूरे हफ्ते की स्कीम्स और Yojanas के ऊपर जो Current Affairs आई है उन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको अगला नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज का डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं। तो आज का पहला जो टॉपिक है, आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है उन्होंने अभी पूर्वी गोदावरी ज़िले में आवास योजना नवरत्नालु पेडा लेंडारी की इलू की शुरुआत की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी 25 दिसंबर 2020 को आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है यू आई एस जगनमोहन रेड्डी, उन्होंने अभी पूर्वी गोदावरी ज़िले के यू कोटपल्ली ब्लॉक के कोमिरीगिरी गांव में जो है नवरत्नालु पेडा लंडरी की इलू सभी गरीबों के लिए आवास नाम की योजना की शुरुआत की है। और राज्य के जो गरीब लोगों के लिए जो है सरकार द्वारा 2024 तक कुल तीस दशमलव नौ शून्य लाख घरों का निर्माण किया जाएगा और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि राज्य के हर घर में जो है पक्के यानी कि सीमेंटेड घर हो और मकानों के निर्माण पर जो है पचास हज़ार चार सौ नब्बे करोड़ रुपए खर्च होंगे। और ये जो स्कीम जो है, इस स्कीम के तहत लाभार्थियों को जो है एक घर की साइट का पट्टा जारी किया जाएगा और महिलाओं के घर के नाम पर पट्टा पंजीकृत किया जाएगा, यानी कि रजिस्टर किया जाएगा लेडीज़ के नाम के नाम पर। और सभी लाभार्थियों को जो है ग्रामीण क्षेत्रों में 1.5 सेंट या शहरी क्षेत्रों में एक सेंट दिया जाएगा। और राज्य भर में जो है तीस दशमलव सात पाँच लाख जो लाभार्थियों जो है उनकी पहचान की गई है, जिनमें से 28.30 लाख घर 17,000 Y S R Jagananna layout के तहत दिए गए हैं, जिनके नाम Y S R Jagananna housing कॉलोनियों है कॉलोनियाँ है और अन्य 2.62 लाख टाउनशिप और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के फ्लैट है, यानी कि टी I D C O के फ्लैट है। एक पट्टा जो है सरकार द्वारा भूमि के एक विशेष भूखंड के वास्तविक मालिक के नाम पर जारी किया गया एक कानूनी दस्तावेज है। और ये जो उन इमारतों या व्यक्तिगत घरों के घरों आदि के साथ भूमि पर भी दिया जा सकता है जो कि उन पर निर्मित है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है।
तभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, पीएम मोदी ने जो है जम्मू कश्मीर के सभी निवासियों को कवर करने के लिए जो है आयुष्मान भारत पीएमजे सेहत स्वास्थ्य बीमा बीमा योजना जो है उसकी शुरुआत की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी 26 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है जम्मू कश्मीर के सभी निवासियों को कवर करने के लिए आयुष्मान भारत यानी कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना social endeavour for health and telemedicine telemedicine PMJ सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है। और ये जो स्कीम जो है पीएमजे के साथ अभिसरण में बीमा मोड पर काम करेगी। वर्चुअल इवेंट के दौरान जो है केंद्रीय मंत्री अमित शाह, डॉक्टर हर्षवर्धन, डॉक्टर जितेंद्र सिंह और जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है मनोज सिंह सिन्हा वो मौजूद थे। और इसका उद्देश्य, इस योजना का जो एम जो है वो है आ, ये जो स्कीम जो है सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज सुनिश्चित करेगी और वित्तीय जोखिम संरक्षण प्रदान करने और सभी व्यक्तियों और समुदायों को गुणवत्ता और सस्ती आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएँ सुनिश्चित करने पर ध्यान केंद्रित करेगी। पीएमजे सेहत का मुख्य जो उद्देश्य जो है जम्मू कश्मीर के सभी नागरिकों को मुफ़्त में बीमा बीमा कवर प्रदान करना है और सभी निवासियों के लिए जो है एक फ्लोटर आधार पर प्रति वर्ष I N R five lakh प्रति परिवार का वित्तीय कवर। एक परिवार फ्लोटर पॉलिसी एक स्वास्थ्य बीमा योजना है जो कि पूरे परिवार को एकल वार्षिक प्रीमियम के भुगतान पर कवर करती है। सभी जो अस्पताल जो है निजी और सार्वजनिक दोनों ही, मतलब जो पब्लिक है और या तो गवर गवर्नमेंटल है, जो सभी जो है वो पीएमजे योजना के तहत निगमित योजना के तहत सेवाएँ प्रदान करेंगे। और योजना का जो लाभ जो है पूरे भारत में पोर्टेबल होगा। और ये जो स्कीम जो है ऑन्कोलॉजी, कार्डियोलॉजी, नेफ्रोलॉजी को कवर करती है। और ये जो है पूर्व अस्पताल में भर्ती होने के तीन दिन और अस्पताल में भर्ती होने के पंद्रह दिनों के बाद की चिकित्सा प्रक्रियाओं को उसको भी कवर करेगी। और जम्मू कश्मीर में जो है लगभग छः लाख परिवारों को आयुष्मान भारत योजना से लाभ मिल मिला है और अब जो है लगभग 21 लाख परिवारों को जो है सेहत योजना के माध्यम से समान लाभ मिलने की उम्मीद है। और ये जो स्कीम जो है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पीएमजे के अभिसरण में काम करेगी। और भारत सरकार द्वारा जो है 2018 में भारत के चालीस परसेंट निवासियों के लिए स्वास्थ्य सेवा मुफ़्त में उपलब्ध कराने के लिए ये योजना शुरू की गई थी। और इस योजनाओं, इन योजनाओं के तहत जो है भारत माध्यमिक, सॉरी सरकार माध्यमिक और तृतीयक देखभाल अस्पताल में भर्ती के लिए प्रतिवर्ष I N R five lakh प्रति परिवार का कवर प्रदान करती है। और पात्रता मानदंड सामाजिक, आर्थिक और जातिक जनगणना S C C C two thousand eleven से निर्धारित किया जा गया है और परिवार के आकार, आयु या लिंग पर जो है कोई प्रतिबंध नहीं है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो अभी नेक्स्ट जो टॉपिक जो है, झारखंड ने जो है किसान फसल राहत योजना यानी कि क्रॉप रिलीफ स्कीम को शुरू की है। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो झारखंड ने जो है राज्य की अपनी फसल राहत योजना, किसान फसल राहत योजना शुरू की है, जो कि भारत सरकार की फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना P M F B Y की जगह लेगी। और ये जो नई जो योजना जो है आ, मतलब ये एक मुआवजा स्कीम है जो कि प्राकृतिक खतरों के कारण फसल क्षति के मामलों में झारखंड के जो किसान जो है उनको अभी सुरक्षा प्रदान करेगी। कृषि, पशुपालन और सहकारिता विभाग झारखंड योजना की कार्यान्वयन एजेंसी होगी। और इस योजना के जो मुख्य जो उद्देश्य जो है, मेन जो एम जो है, खाद्य सुरक्षा, फसल विविधीकरण, कृषि में तेजी से विकास और प्रतिस्पर्धा के लिए मार्ग प्रशस्त करना है। और झारखंड एकल फसल यानी कि धान जो कि राज्य मतलब धान का खेती ज़्यादा होता है वहाँ पे, मेन जो मतलब खेत जो है वो धान का होता है, तो धान राज्य है एक्चुअली। तो धान जो होने के नाते ये योजना धान उगाने वाले जो किसान जो है उनको लक्षित करेगी। और ये जो भूमि के मालिक और भूमिहीन दोनों ही किसानों को जो है कवर करेगा। और ये स्कीम में किसी भी प्रीमियम का भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है। और फसल की क्षति मतलब फस, फसल क्षति का जो आकलन जो है प्रत्यक्ष अवलोकन, नमूना अवलोकन शामिल है इसमें, इसके माध्यम से किया जाएगा। कटाई के बाद के मामले में जो है क्षति का आकलन दृष्टि के आधार पर किया जाएगा। किसानों द्वारा क्षतिग्रस्त फसलों की रिपोर्टिंग में ग्राम सभा भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। और मुआवजा जो है 0.1 से 5 एकड़ भूमि के क्षति के आधार पर क्षतिपूर्ति जो है 3000 टू 3500 रुपीज़ की सीमा ऑब्लिक एकड़ से होगी। और इसको जो बदला जो गया है अभी P M F B Y जो है उसको बदलने का जो रीज़न जो है वो उसमें अभी P M F B Y में जो है राज्य सरकार को बीमा कंपनियों को प्रीमियम के रूप में एक बड़ी राशि का भुगतान करना पड़ता है। और पिछले तीन वर्षों में, तीन सालों में जो है 2017 से 2020 में झारखंड ने जो है 512.55 करोड़ रुपए का भुगतान किया है, जबकि किसानों को जो है दिया जाने वाला मुआवजा दावा निपटना निपटान केवल 82.86 करोड़ था, जो कि कुल प्रीमियम का केवल 16 परसेंट था। और वास्तविक।
कवर की सॉरी वास्तविक कवर की तुलना में जो है लाभान्वित होने वाले किसानों की संख्या भी बहुत असंगत थी। इसलिए झारखंड सरकार ने जो है अपनी फसल राहत योजना शुरू करने का फैसला किया है, जिसमें बीमा कंपनियों को जो है प्रीमियम प्रीमियम के रूप में बड़ी राशि का भुगतान करने के बजाय वे किसानों को जो है सीधे मुआवजा देने के लिए राशि का उपयोग कर सकते हैं। तो ये उसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज के लिए इतना ही है। कल हम फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के पूरे हफ्ते के Current Affairs के साथ। तब तक के लिए जो है हमारा जो चैनल जो है उसको देखते रहिएगा, Like Share और Subscribe करना प्लीज़ मत भूलिएगा, क्योंकि आपका ये जो सपोर्ट है वो हमें बहुत ही मोटिवेट करता है हार्ड वर्क करने के लिए। और अगर कोई अगर सुझाव हो तो कमेंट करना प्लीज़ मत भूलिएगा। So please keep watching our videos, like share and subscribe. Take care. जय हिंद।